Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं सोनू कुमार पंडित। हाँ तो दोस्तों देखिए, आज की वीडियो में बात करने वाला है career opportunity after mechanical engineering या career option after mechanical engineering. हाँ तो दोस्तों देखिए, मैंने बहुत दिनों के बाद मैंने सोचा कि एक mechanical engineering पर वीडियो बनाया जाए। क्या है कि mechanical engineering के लड़के क्या है ना, बहुत परेशान है। क्या है कि mechanical engineering तो कर ले रहे हैं, उसके बाद job नहीं मिल रहा है। कैसे job मिलेगा, क्या क्या कोर्स करना चाहिए, क्या job अपॉर्चुनिटी है इंडिया में, तो उसके बारे में लड़के बहुत सारे परेशान हैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। तो मैंने सोचा कि एक mechanical engineering job पे एक वीडियो बना दिया जाए। क्या है कि job कैसे पाएँ। तो देखिए दोस्तों, आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं mechanical engineering. क्या है कि आज अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं शुरू से लेकर अंत तक, तो आप mechanical engineering कर लिए हैं, कंप्लीट कर चुके हैं, तो आपका फाइनल है कि job लग ही जाएगा। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो निश्चित है कि job आपको मिल ही जाएगा। ऐसे ऐसे ट्रिक बताऊंगा, कुछ ऐसे जगह का नाम बताऊंगा जहां आप जाइएगा तो job मिल ही जाएगा। देखिए क्या है कि हम लोग चार साल इंजीनियरिंग करते हैं या डिप्लोमा थ्री इयर्स का करते हैं और job कॉलेज में नहीं हो पाता है, तो बाहर से कैसे job पाए वो भी हम आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। और देखिए मुख्य बात यह है कि अगर आप इंजीनियरिंग करते हैं तो क्या है कि इंजीनियरिंग में सबसे ज़्यादा बात क्या है फैला है बेरोजगारी। आखिर इस बेरोजगारी क्या सच में बेरोजगारी फैला है या नहीं फैला है mechanical engineering में, उसके बारे में भी हम लोग आज बात करने वाले हैं। देखिए आप लोग ज़्यादा देर नहीं करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले करते हैं कि चार साल में हम इंजीनियरिंग करते हैं, अब क्या है कि चार साल के अंदर हमें क्या करना चाहिए, आफ्टर कंप्लीट फोर ईयर हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए पहले हमें ये करना चाहिए कि अगर चार साल की इंजीनियरिंग करते हैं तो हमें एक दो Certification Course कर लेना चाहिए, ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या है कि सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, एक ऑटोकैड तो हमें mechanical engineering है, इंजीनियर है ना, तो हमें ऑटोकैड सीख ही लेना चाहिए, ऑटोकैड हमें सीख लेना चाहिए। उसके बाद एक और कोई सॉफ्टवेयर कोर्स कर लेना चाहिए, यानी Certification Course. उसके बाद केटिया या सॉलिड वर्क कर लेना चाहिए। देखिए ये सब कुछ कोर्सेस हैं जो mechanical engineering में बहुत पॉपुलर है। फर्स्ट हो गया ऑटोकैड, सेकंड हो गया केटिया, थर्ड हो गया solid work, Del CAM, Creo Pro, Unix graphic NX, C N C coding. देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, सी एन सी कोडिंग, मैंने कोडिंग यहाँ पे लिखा है, ये नहीं कि सी एन सी बोल दिया तो आप लोग जाकर मशीन का ऑपरेटिंग चालू कैसे करते हैं, बंद कैसे करते हैं, ऑपरेशन कैसे करते हैं, वो सब जाकर मत सीख लीजिएगा। नहीं, क्या है कि वो बीटेक वाले के लिए वो सब काम नहीं है, वो सब चालू करना बंद करना बीटेक वालों का डिफरेंट काम होता है, समझे।
तो ये कुछ कोर्सेस है, अगर आप, आपसे संभव हो तो कीजिए, नहीं तो नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है। क्या है कि ऐसे भी ये कोर्स कर लीजिएगा तो कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको इस लेवल पे जॉब मिल ही जाएगा। इंडिया में क्या है कि बहुत प्रॉब्लम, mechanical engineering का बहुत जॉब में प्रॉब्लम चल रहा है। क्या है कि ये कोर्स जो है ना, कोर्स कर लीजिएगा लेकिन इस लेवल पर आपको जॉब नहीं मिल पा रहा है, यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो गया। क्या है mechanical engineering का सबसे बड़ा बेरोजगारी के कारण ये है कि हमारा जो टेक्नोलॉजी है ना mechanical engineering का, वो ओल्ड है, बहुत पुराना है। क्या है कि पंद्रह साल, बीस साल, तीस साल पहले वाले टेक्नोलॉजी पे काम हो रहा है, जिसके कारण हमारा mechanical engineering पीछे चला जा रहा है। क्या है कि यही देखा जाए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, तो इस पे क्या होता है कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे काम होता है। देखिए क्या है कि अभी जो टेक्नोलॉजी आया ना उसी पे काम स्टार्ट हो जाता है। और हमारा ये mechanical engineering है ना कि अभी जो आया ना उस पे काम ही नहीं होता है, जो पीछे जितना पीछे पुराना है ना कम सस्ते वाला उसी पे काम होता है, जिसके कारण हमारे mechanical engineering में बेरोजगारी छाया हुआ है और पैसा नहीं है। देखिए बेरोजगारी तो हम नहीं कह सकते कि बेरोजगारी छाया हुआ है। क्या है कि मैकेनि-, mechanical engineering का जॉब मिल जा रहा है, बट क्या है कि जॉब इंजीनियर पोजीशन पे नहीं मिल रहा है। तो देखिए Certification Courses हो गया, उसके बारे में हम देखिए जॉब का बात करते हैं। अगर हमारा चार साल कंप्लीट हो गया और क्या है कि हमारा जॉब नहीं लगा इंस्टीट्यूट से, कॉलेज से, तो हम क्या करेंगे, बाहर जाकर कैसे जॉब पाएंगे। क्या है कि देखिए कॉलेज के दौरान क्या है कि हम लोग पढ़ते हैं तो हमारा फैकल्टी, फैकल्टी भी नहीं बता देता, वो भी बोलता है कि जाओ ये सब कोर्स कर लो उसके बाद तुम्हारा जॉब हो जाएगा। क्या है कि फैकल्टी भी, फैकल्टी भी क्या करे, वो भी क्या है कि वो भी जॉब के लिए जाता है और जॉब नहीं मिला तो आकर वो पढ़ाने वाला टीचिंग का काम ही चालू कर दिया है। क्या है कि वो भी मैक्सिमम mechanical जो फैकल्टी है ना मैकेनिक, mechanical engineering का, वो सब जॉब कर कर के एक एक साल और भाग आए हैं और क्या है टीचिंग स्टार्ट कर दिए हैं। और क्या है उन लोगों के बारे में भी, उनको, उन लोगों को भी डिटेल में मालूम नहीं है कि इंडस्ट्री में क्या होता है, कैसे करें, क्योंकि वो खुद भाग करा कर टीचिंग स्टार्ट कर दिए हैं। बहुत यानी कुछ हम सबको नहीं कर रहे हैं, कुछ है जैसे कुछ फैकल्टी हैं ऐसे जो कर रहे हैं और कुछ लड़कों को बता देते हैं ये कर लो, मांगे मांगे कोर्स कर लो, इतना कर लो, तुम्हारा जॉब हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो ऐसा कोई बात नहीं कि ये कर लीजिएगा तो आप इस लेवल पे जॉब मिल जाएगा। क्या है कि इंडिया पे ऐसा कुछ नहीं है कि इस, इसमें यानी नहीं मिलेगा। देखिए इसमें क्या है कि सॉलिड वर्क या केटिया कोई भी कर रहा है ना, तो कोई ज़रूरत नहीं कि आपको इस बेस पे ही जॉब मिलेगा। क्या है कि बहुत सारे जगह हमने देखा है, मुंबई या पुणे में भी मालूम किया है ना, तो ये सब पे काम नहीं मिलता है जल्दी से। क्या है कि ये सब पे बहुत कम काम मिलता है हमें। तो इस अगर आपको संभव हो तभी कीजिएगा, पैसा ज़्यादा बर्बाद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे हम देखते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए टाइप्स ऑफ जॉब, और अगर mechanical engineering करते हैं तो किस टाइप का आपको जॉब मिलेगा। देखिए पहले क्या है कि इंजीनियरिंग करते हैं तो आपको प्राइवेट जॉब पर ही डिपेंड रहना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर जो है ना, क्योंकि ना वैकेंसी आएगा, ना सीट आएगी, ना टाइम से एग्जाम होगा, ना आप जॉब आपको मिलेगा। तो पहले प्राइवेट जॉब पे बात करते हैं। देखिए प्राइवेट जॉब में आपको कुछ जगह का नाम बता देता हूँ, जैसे क्या है कि पुणे हो गया, यानी महाराष्ट्र में बहुत जगह है, पुणे हो गया, मुंबई हो गया, फिर इधर मध्य प्रदेश में पीथमपुर हो गया, नोएडा हो गया, फिर उधर मोहाली हो गया, पंजाब मोहाली, और बहुत सारे हैं, बेंगलोर है, तो यहाँ पे जा सकते हैं। और जब वो प्राइवेट में मिल जाता है, देखिए जॉब मिलना कोई मुश्किल नहीं है। Mechanical engineering में जॉब चाहिएगा ना तो दो दिन के अंदर आप जॉब ले सकते हैं, एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ जॉब ले सकते हैं। और क्या है कि बात यह है ना, अगर जॉब आपको लेना है, अगर आप बेरोजगार बैठे हैं, आपको जॉब नहीं समझ में आ रहा है कि हम जॉब कैसे लें, तो देखिए हमारे यूट्यूब चैनल में हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, या हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कीजिए। हम दो ऐसे वीडियो बनाए हैं ना कि हमने पाँच पाँच कंपनी दस कंपनी का नाम बताया, वहाँ पे अगर आप जाइएगा ना, हमारे वीडियो देख लीजिएगा, वहाँ जाइएगा ना तो हंड्रेड परसेंट है कि आपको जॉब मिल ही जाएगा Mechanical engineering में, हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ मैं। बट आपको उस, उस वीडियो को दे, देखना पड़ेगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। अब आइए क्या है कि गवर्नमेंट जॉब का बात करते हैं। तो गवर्नमेंट जॉब में क्या है कि हम लोग यूपीएससी, बीपीएससी यानी इंजीनियरिंग करने के बाद हम नॉन टेक्निकल का भी जॉब कर सकते हैं, टेक्निकल का भी जॉब कर सकते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि हम टेक्निकल का कोर्स कर लिए बीटेक, उसके बाद हम लोग गवर्नमेंट जॉब में क्या है कि केवल टेक्निकल ही जेई वाला ही करेंगे, लोको पायलट वाला नहीं कर सकते। देखिए आप कुछ भी कर सकते हैं, technical, non technical, junior engineer, ETC, UPSC. आप लोग देख रहे हैं कि बहुत सारा लड़के यूपीएससी क्रैक कर दे रहे हैं और उनका हिस्ट्री पीछे का पूछा जा रहा है तो बोल रहे हैं कि इंजीनियर है। तो क्या है कि इंजीनियर कुछ भी कर सकता है भाई, ऐसा नहीं है कि आप कर लिए हैं तो अपना फ्यूचर बर्बाद कर लिए। आप, आपको अपने को देखना है कि मैं क्या कर सकता हूँ। ये सबको Mechanical engineering लड़के करके क्या है कि softwareengineering में चल जाते हैं, डेवलपमेंट में चले जा रहे हैं और लाखों का पैकेज ले रहे हैं। तो Mechanical engineering कुछ भी कर सकते हैं, बट आपको कुछ, आपको मेहनत करना पड़ेगा तो आपको हो जाएगा। तो जैसे कि जॉब का देख लिए, हाँ एक और देखिए बात बता दे रहे हैं जॉब का। देखिए जॉब में यहाँ पे जॉब लोकेशन भी मैंने बता दिया। अब देखिए पैकेज का बात करते हैं, मेन प्रॉब्लम यहाँ आ जाता है। देखिए पैकेज में Mechanical engineering में तो जॉब, जॉब चाहिएगा तब मिलेगा आपको, बट उसमें क्या है कि थोड़ा पैकेज लो है। देखिए मैंने एक एवरेज पैकेज लिख दिया है पंद्रह हज़ार रुपया पर मंथ, पंद्रह हज़ार एक एवरेज है, कोई ज़रूरत नहीं कि पंद्रह हज़ार आपको मिल जाएगा। बारह हज़ार तेरह हज़ार यही चल रहा है mechanical का, बारह हज़ार तेरह हज़ार चौदह हज़ार पर मंथ। अब उसके लिए क्या है कि अगर आपको बारह घंटा काम कीजिएगा ना तो अठारह हज़ार दे देगा, बीस हज़ार दे देगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलने वाला है। अब देखिए सेकेंड प्रॉब्लम ये हो जाता है ना Mechanical engineering के साथ कि Mechanical engineering इंजीनियर इंजीनियर किया है, यानी इंजीनियरिंग किया है, अपने के पास आउट होने के बाद फोर ईयर बाद अपने को फील करे कि इंजीनियर हैं हम, हमें इंजीनियरिंग लेवल पे काम करना चाहिए। अब यही प्रॉब्लम आ जाता है। अब mechanical engineering करके लड़के जॉब के लिए जाते हैं ना, तो उनको इंजीनियरिंग लेवल पे जॉब नहीं मिल पाता है, ना ही उनको जूनियर इंजीनियरिंग पे जॉब मिल पाता है, ना ही उसके किसी असिस्टेंट इंजीनियर पे जॉब मिल पाता है। उनको क्या है कि एकदम यानी इंजीनियर से बहुत दूर फेंक दिया जाता है किसी भी कंपनी में, उनको डाल दिया जाता है प्रोडक्शन में, प्रोडक्शन में क्वालिटी में, जो कि आप जाइएगा ना प्रोडक्शन में तो वहाँ पे क्या होता है कि टेंथ ट्वेल्थ जो लड़का पढ़ कर आया वो भी वहीं करेगा, आप भी वहीं कीजिएगा, आईटीआई वाला जो आया है वो भी वहीं कीजिएगा, आप बीटेक वाले वहीं कीजिएगा। सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम है mechanical engineering में। तो जैसे कि आप लोग यही प्रॉब्लम है, तो जैसे कि आप लोग हमारा पूरा वीडियो देख ही चुके हैं कि mechanical engineering का पैकेज क्या है, क्या क्या परेशानियां होती है, कैसे जॉब पाए। तो देखिए जॉब लेना है तो ये सब हमारा ये दो वीडियो देख लीजिए, बस आपको जॉब हंड्रेड परसेंट मिलेगा। और क्या है कि ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कोई भी दिक्कत होता है तो कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो आपके कमेंट पे, आपके कमेंट का ही होगा। अब क्या है कि आपका नाम को भी प्रेजेंट कर देंगे अगर आप बोलिएगा तो कमेंट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, और आपके कमेंट भी वीडियो बनेगा। देखिए कुछ जानकारी के लिए बता दूं कि हमने कुछ वीडियो अब क्या है सॉफ्टवेयर पे बनाना चालू कर दिया है। क्या है कि software development, Java developer, data science, Python, यानी कोर्स कैसे करें, उसमें नॉन आईटी से है अगर आप हैं, mechanical से, सिविल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से, तो आईटी बैकग्राउंड में कैसे एंट्री करें, तो आजकल उसके उसी लेवल पे मैंने वीडियो बनाना चालू कर दिया है। तो उससे जानकारी चाहते हैं, उससे ज़्यादा रिलेटेड और अच्छा कैरियर चाहते हैं आईटी सेक्टर में, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद।